दोस्तो आपका स्वागत एक बार फिर से हमारे चैनल नोटबुड में दोस्तो आज की स्वीड़ में हम अकाउंट 10C क्लास 11 का जोज एनुल एक्जाम था मॉनिंग शिफ्ट का वो देखने वाले हैं ठीक है आपको मैं पूरा पेपर दिखाने वाला हूं तो एक एक करके जाए आप सारे कुश्चन देख लिजे किस तरह का जए पेपर आया था असी नंबर का दोस्तो आपको पेपर था तरह को टाइम मिला होगा टोटल दोस्तो 34 कुश्चन थे बीस कुश्चन जो ते एक एक नंबर के थे कुश्चन नंबर 21 से लेके 26 तीन नंबर के थे 27 से 29 चार नंबर के थे 30 से लेके 34 तक 66 नंबर के थे ठीक है और कुछ कुश्चन में इंटर्नल चॉइस दी हुई थी तो आपको कुश्चन में बता दिये अब यह देख लिए अब यह देख लिए आपको यह पढ़ना था और इसके बाद यह जो फर्स्ट और सेकेंड का आंसर यहां से देना था ठीक है हिंदी मीडिया में इंग्लिश मीडिया कुश्चन दोनों पेपर है जैसे फर्ड कोश्चन एंग नंबर का है लेकिन इसमें चॉइस है ठीक है आपको मैं दिखा देता हूं कि करके स्क्रोल कर दे रहाँ पेपर देख लिए ठीक है आप देख सकते दोस्तों यह एंसी की वाले कुश्चन है बीस नंबर गे तीक है में भी चॉइस है 5th 6th 7th इसमें कोई चॉइस निया 7th 8th में भी फिर चॉइस है दोस्तों English में में देख लिए 5th question 6th 7th question फिर 8th question जिसमें चॉइस थी ठीक है 8th में फिर 9th जो question इसर्शन रिजन वाला कतन कारण वाला फिर 10th में चॉइस है यहीं जो question 7 में चॉइस दे रखी आप में ठीक है इंग्लिश में में आप देख लिजिए यह इसर्शन रिजन वाला है फिर चॉइस वाला question है 10th कि उसके बाद 11 question number 12 12 में भी फिर चॉइस है दोस्तों फिर 13 ने आपको दोस्तों 15 16 17 में फिर चॉइस है ठीक है इसमें फिल आपको बताना था 18 फिर 19 एसर्शन रिजन वाला है इंग्लिश मेटब में आप देख लिजिए ठीक है कुछ अ question के जाए answer यहां पर टिक कर रहा है ठीक है तो दोस्तों confirm नहीं कि सही होंगे या नहीं लेकिन हाँ chances हैं कि सही हो सकते हैं ठीक है फिर 19th assertion reason वाला question है ठीक है इसके option आप देख लिजिए फिर 20 जो था दोस्तों वह भी MC की हो था इसमें भी choice थी 221 में है अब इंगी ट्री जो है टेए एक टीन नमबर का था आपका 22 तो थी इसमें 25 में भी choice थी थी और चीन नमबर का था इसमें 26 दोस्तों वह भी तेन factor पहनाए फिर आपको जब कॉश्चन का आंसर बताना है अब इंग्लीश में में आप यह सारे कोश्चन आराम से देख लिए मैं स्क्रॉल कर रहा हूं कि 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 कुशन नबर 27 दोस्तों चॉइस थी यह चार नमर के कोश्चन था 28 आपको दोस्तों डीटेल्स दे रखी है ठीक है और यह चार नमर का यह भी इंग्लिश में में देख लिए ठीक है यह आप पूरा पेपर में आपको स्क्रॉल कर दे रहा हूं आप आराम से देख सकते हैं कुश्चन नमर 29 दोस्तों चार नमर का था इसमें भी यह साई डीटेल्स दे रखी है थर्टी जो है छे नमर का था चॉइस थी आपके पास तीक है आप को स्टन आराम से देख लिजिए ट्वंटीन दोस्तों यह आप देख सकते हैं इंग्लिश में में फिर थर्टी छे नमर का था इसकी चॉइस थी ओ भी आप देख सकते हैं थर्टी वन दोस्तों छे नमर का था यहां पर देख सकते हैं पांच पार्ट थे इसके फिर थर्टी टू दोस्तों यह भी छे नंबर का थे इसमें चॉइस भी थे आपके पास फिर यह question number 31 दोस्तों English medium में फिर question number 32 ठीक है फिर दो question और थे यानि total 34 question थे आपके तो 33 दो पार्ट थे दोस्तों तीन तीन नमबर के 34 दोस्तों आपको यह 6 नमर के question थे पूरा यह आप देख सकते हैं और यह फिर आपका English medium में जो question number 33 और question number 34 तो यह दोस्तों आपको पूरा में आपकाउंट का पेपर दिखा दिया class 11 का जो annual exam था morning shift का ठीक है evening shift का पेपर दोस्तों एक दिन बाद होता है तो उन बच्चों के लिए helpful होने वाला है उनको पता चला है कि इस तरीके question आने वाले है ठीक है तो आप इस पेपर को देख सकते हैं और आने वाले जो बच्चे हैं जो next time exam देंगे ठीक है उनके लिए भी helpful बने वाले है प्रैक्टिस के लिए जाए example paper के type से हो जाएगा है ठीक है तो दोस्तों मैं आपको पेपर प्रवाइड कर दिया हूं उम्मीद करता हूं आपने वीडियो एंड तक देखी होगी और आपने पेपर जए देख लिया होगा अकाउंट nc class 11 का तो आपसे फिर मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तर तक के लिए बाइबाइड सी ओ अगें एंड थैंक्स रोचिंग